नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। राज्य में इस बार औसत से कम होगी बारिश, आखिरकार Lalu Yadav को मिल ही गई जमानत। Bihar पहुंची दो लाख corona vaccine की खेप, Bihar क्रिकेट एसोसिएशन को बीसीसीआई ने दी चेतावनी। आज खरना के साथ ही शुरू हो जाएगा निर्जल व्रत। तो चले बढ़ते हैं Bihar की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar में इस बार औसत से कम बारिश होने का अनुमान। सूबे Bihar में इस बार बारिश किसानों की चिंता बढ़ा सकता है। एक तरफ देश भर में मौसम विभाग ने लगातार तीसरे साल भी सामान्य मानसून यानी कि छियानवे से 104 सेंटीमीटर बारिश होने की घोषणा की है। इसके तहत देश भर में अंठानवे सीएम बारिश होने की संभावना जताई गई है। वहीं Bihar में मौसम विभाग ने इस बार सामान्य से कम मानसून होने की बात कही। यह अनुमान प्राथमिक स्तर की बारिश के लिए लगाया गया है। वहीं Bihar में पटना मौसम विभाग के मुताबिक राज्य के सभी हिस्से में बारिश का सही अनुमान मई के अंत सप्ताह तक जारी किया जाएगा। दूसरे राज्यों से Bihar लौटने वाले व्यक्तियों के लिए सरकार की पूरी है व्यवस्था। देश के कई महानगरों में कोरोना प्रकोप को देखते हुए वहां काम करने वाले प्रवासी मजदूर वापस बड़ी संख्या में Bihar लौट रहे हैं। वहीं अभी भी कई ऐसे मजदूर हैं जिन्हें वापस काम छोड़ करके आना महंगा साबित लग रहा है। इस बीच Bihar के मुखिया सीएम नीतीश कुमार ने मुख्य सचिवालय के सभा कक्ष में कोरोना संक्रमण से संबंधित उच्च स्तरीय समीक्षा बैठक के दौरान कहा कि जो लोग भी Bihar के बाहर दूसरे राज्यों में हैं, अगर घर वापस आना चाहते हैं तो वो जरूर वापस आए। यहाँ उन्हें किसी प्रकार की दिक्कत ना हो, इसका पूरा ख्याल प्राधिकारी द्वारा रखा जाएगा। इसके साथ ही उन्होंने पदाधिकारियों को निर्देश दिया है कि दवा और ऑक्सीजन की कमी नहीं होने दे, दोनों की पर्याप्त उपलब्धता रखें ताकि मरीजों को कोई समस्या ना हो। आखिरकार Lalu Yadav को मिल ही गई जमानत। कई याचिकाओं और सुनवाई की तारीख बदलने के बाद आखिरकार चारा घोटाले में सजायाफ्ता राजद सुप्रीमो Lalu Yadav को आज Dumka Treasury में आधी सजा पूरी होने के बाद झारखंड हाईकोर्ट में जमानत मिली गई है। इस मामले में जस्टिस अपरेश सिंह की अदालत में शनिवार को हुई सुनवाई में उन्हें जमानत दी गई है। इसके साथ ही उन्हें एक लाख रुपए का मुचलका और दस लाख रुपए जुर्माना भी देना होगा। इसके बाद बेल बॉन्ड भरने के बाद वो एक दो दिन में जेल से बाहर आ जाएंगे। इसके साथ ही हाईकोर्ट ने कहा है कि जमानत के दौरान Lalu Yadav देश से बाहर नहीं जाएंगे। देश से बाहर जाने से पहले उन्हें कोर्ट से परमिशन लेनी होगी। इसके साथ ही अपना मोबाइल नंबर और अपना पता नहीं बदलेंगे। आपको बता दें कि लालू को यह जमानत Dumka Treasury मामले में आधी सजा पूरी होने के बाद दी गई है। इसके पहले Lalu Yadav को अक्टूबर 2020 में चाईबासा ट्रेजरी मामले में जमानत मिल गई थी, लेकिन Dumka Treasury केस की वजह से उनकी रिहाई नहीं हुई थी। आपको बता दें Lalu Yadav फिलहाल एम्स दिल्ली में इलाज करवा रहे हैं। वहीं इस खबर से उनके समर्थकों के बीच खुशी की लहर देखने को मिल रही है। Bihar पहुंची दो लाख corona vaccine की खेप। वैक्सीनेशन की कमी की खबरों के बीच Bihar सरकार की मांग और केंद्र सरकार की तरफ से दो लाख corona vaccine की खेप शुक्रवार को Bihar पहुंचा दी गई है। इस संबंध में स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव प्रत्यय अमृत ने बताया है कि कल भेजी गई सभी वैक्सीन कोविशील्ड की है। वहीं आज करीब दो दशमलव छह लाख वैक्सीन की खेप फिर से Bihar को मिलने वाली है। इन टीकों को जिला औषधि भंडारों के लिए रवाना कर दिया गया है। वहीं उन्होंने ये भी बताया है कि Bihar में वैक्सीनेशन का काम लगातार जारी है। पिछले दिन शुक्रवार को भी टीकाकरण अभियान के तहत उनचालीस हजार दो सौ सैंतीस लोगों को corona vaccine दी गई है। नियोजित शिक्षकों को शिक्षा विभाग नहीं मानती है अपना कर्मी। राज्य सरकार के शिक्षा विभाग ने नियोजित शिक्षकों पर अपनी स्थिति को स्पष्ट किया है। शिक्षा विभाग ने 2006 से लेकर अब तक के बहाल शिक्षकों को अपना कर्मी मानने से इनकार कर दिया है। इस संबंध में शिक्षा विभाग के माध्यमिक शिक्षा निदेशक गिरिवर दयाल सिंह ने एक पत्र जारी किया है, जिसके तहत शिक्षा निदेशक ने इस संबंध में केंद्रीय विद्यालय संगठन के उपायुक्त वाई अरुण कुमार को पत्र भेजा है, जिसमें इन शिक्षकों की स्थिति स्पष्ट की गई है। इसके तहत विभाग ने एक बार फिर से साफ किया है कि नियोजन शब्द को हटा देने के बाद भी कर्मी की स्थिति में कोई परिवर्तन नहीं हुआ है। अब भी वो शिक्षक जिला परिषद, नगर निगम, नगर परिषद, नगर पंचायत के कर्मी माने जाएंगे। सड़क हादसे में जान जाने पर Bihar सरकार देगी पांच लाख का मुआवजा। Bihar में बढ़ती सड़क दुर्घटनाओं को लेकर एक बार फिर से सरकार इन पर नियंत्रण करने की तमाम तरह के उपाय और एहतियात बरत रही है। इसके साथ ही दूसरी तरफ देखें तो सड़क दुर्घटना की स्थिति में मृतक के आश्रितों को पांच लाख जबकि गंभीर रूप से घायल को ढाई लाख रुपए मुआवजा के तौर पर देने का फैसला किया गया है। इसके साथ ही अब मृतक के आश्रित या घायल व्यक्ति को इस बात का प्रमाण देना जरूरी नहीं होगा कि दुर्घटना में मृत्यु या घायल होने के दौरान गाड़ी मालिक या फिर उस पर सवार व्यक्ति से कोई गलती हुई है। इसके साथ ही मुआवजा के लिए Bihar मोटर गाड़ी संशोधन नियमावली के तहत बने सहायता कोष में पचास करोड़ की राशि हर वक्त जमा रहेगी। नीतीश कैबिनेट ने इस फंड के लिए पहले ही अपनी मंजूरी दे दी है। इसके बाद एक महीने में दावा और आपत्ति मांगी गई है, जिसके बाद परिवहन विभाग इसके बाद नोटिफिकेशन जारी कर देगा। नए प्रावधान के अनुसार मुआवजे के भुगतान के लिए जिले के संबंधित एसडीओ को दुर्घटना दावा जांच पदाधिकारी नियुक्त किया गया है। Bihar सरकार लाने वाली है विशेष गन्ना प्रोत्साहन नीति। Bihar सरकार के उद्योग विभाग द्वारा लगातार ही उद्योग के क्षेत्र में काम किया जा रहा है। इसके तहत हाल ही में विभाग ने इथेनॉल प्रोत्साहन नीति दो हज़ार इक्कीस को लॉन्च किया है। वहीं अब Bihar सरकार का गन्ना उद्योग विभाग भी विशेष गन्ना प्रोत्साहन नीति लाने जा रहा है। इस संबंध में गन्ना उद्योग विभाग के मंत्री प्रमोद कुमार ने ईटीवी भारत से की गई बातचीत में बताया है कि गन्ना उद्योग को बढ़ावा देने के लिए भी नई नीति तैयार की जा रही है। गन्ना उद्योग से जुड़े किसानों को लाभ पहुंचाने और उन्हें आगे बढ़ाने के लिए भी लगातार प्रयास किए जा रहे हैं, जिसके लिए उद्योग विभाग काफी तेजी से काम कर रहा है और जल्द ही विशेष प्रोत्साहन नीति को लॉन्च होगा। इसके तहत देश की हर एक थाली में Bihar का व्यंजन हो, इसके लिए गन्ना उद्योग विभाग प्रयास कर रहा है। Bihar क्रिकेट एसोसिएशन को मिली बीसीसीआई से चेतावनी। Bihar में पिछले महीने Bihar क्रिकेट एसोसिएशन ने Bihar क्रिकेट लीग का आयोजन किया। यह आयोजन बीसीसीआई के आदेश के विपरीत जाकर किया गया है। इसके बाद अब बीसीसीआई इस आयोजन को लेकर एक कानूनी टीम को Bihar भेजने का फैसला कर रही है। साथ ही बीसीए के प्रेसिडेंट को एक चेतावनी पत्र भी जारी किया गया है। बता दें कि टी ट्वेंटी टूर्नामेंट बीस से छब्बीस मार्च के बीच पटना में खेला गया था। रिपोर्ट्स के मुताबिक बीसीसीआई जल्द ही एक कानूनी टीम Bihar भेज सकती है, जो Bihar क्रिकेट एसोसिएशन की प्रशासनिक गतिविधियों की जांच पड़ताल करेगी। बताते चले बीसीसीआई के आदेश के बावजूद टी ट्वेंटी टूर्नामेंट का आयोजन किया गया, जिसके बाद से ही बीसीसीआई एक जांच समिति गठन करने का फैसला ले चुकी है और बीसीसीआई जल्द ही मामले में बड़ा एक्शन ले सकती है। आज खरना के साथ ही शुरू हो जाएगा निर्जल व्रत। Bihar की लोक आस्था का महान पर्व चैती छठ पूजा का आज दूसरा दिन खरना पूजा है। खरना पूजा में छठ व्रती के द्वारा घर में मिट्टी के चूल्हे पर गुड़ और दूध की खीर का प्रसाद बनाए जाने की परंपरा है।
इस दिन साफ सफाई का विशेष महत्व रखा जाता है। इस प्रसाद को काफी शुद्ध तरीके से बनाया जाता है, जिनको आज शाम में ग्रहण करने के बाद पारण करने पर व्रती निर्जल व्रत रखते हैं। आपको बता दें कि आज खरना पूजा के बाद से कल शाम में सूर्य को अर्घ देने और उसके अगले दिन सुबह उदयमान भगवान भास्कर को अर्घ देने के साथ ही यह कठोर व्रत समाप्त होगा और छठ पूजा संपन्न हो जाएगी। चैती छठ के बाद हो सकता है पंचायत चुनाव की तारीख का ऐलान। Bihar में पंचायत चुनाव को लेकर राज्य निर्वाचन आयोग ने सारी तैयारियां पूरी कर ली है। अब बस सभी को चुनाव की तारीख का इंतजार है। वहीं सूत्रों की माने तो भारत निर्वाचन आयोग और राज्य निर्वाचन आयोग के बीच आपस में सहमति बन गई है, जिसके तहत आयोग अब छठ पूजा के तुरंत बाद Bihar पंचायत चुनाव की तारीख का ऐलान कर सकता है। दरअसल ईवीएम का मसला करीब करीब सुलझ गया है। अब तय है कि राज्य में मल्टी पोस्ट में नहीं बल्कि सिंगल पोस्ट ईवीएम से पंचायत चुनाव कराया जाएगा, जिसके बाद पूरी संभावना है कि Bihar पंचायत चुनाव में कई चरण में मतदान होगा और इसके बाद अब जल्द ही तारीखों का ऐलान हो जाएगा। सासाराम के शेरशाह सूरी मकबरा में लगी नो एंट्री की नोटिस। Bihar के रोहतास जिले में बढ़ते कोरोना संक्रमण को देखते हुए जिला प्रशासन ने सार्वजनिक स्थलों पर लोगों के प्रवेश पर पाबंदी लगा दी है। इसी क्रम में ऐतिहासिक धरोहर शेरशाह सूरी मकबरा को पंद्रह मई तक के लिए बंद कर दिया गया है। इसके तहत पुरातत्व विभाग की तरफ से इस संबंध में मकबरा के मुख्य प्रवेश द्वार पर नोटिस चिपकाकर आम लोगों को इसकी सूचना दे दी गई है। पंद्रह मई तक यहाँ मुख्य प्रवेश गेट द्वार को पूरी तरह से सील कर दिया गया है। बताते चले कि इस ऐतिहासिक धरोहर का दीदार करने के लिए देश और विदेश से पर्यटक भारी संख्या में यहाँ आते हैं। मकबरा बंद हो जाने से आसपास के लोगों को रोजगार की समस्या में भी दिक्कत आएगी। साइबर ठगों ने बीडीओ को बनाया अपना निशाना। आए दिन साइबर अपराध के मामले देखने को मिल रहे हैं, जिसके बाद पलक झपकते ही ये ठग अकाउंट से सारे पैसे उड़ा लेते हैं। वहीं यह मामला गया जिले से आया है, जहां खुद बीडीओ और उनकी पत्नी साइबर अपराधियों के शिकार हो गए हैं। दरअसल साइबर अपराधियों द्वारा बीडीओ और उनकी पत्नी के खाते से शुक्रवार को उनतीस हजार रुपए उड़ा लिए गए। मामला गया जिले के चंदौती बीडीओ बलवंत कुमार पांडे से जुड़ा हुआ है। ठगी के शिकार दंपति ने बताया है कि उनके पुराने सिम कार्ड पर मैसेज आया है कि उनका सिम कार्ड बंद है, जिसके बाद चालू करने के लिए उसी मोबाइल पर भेजे गए कस्टमर केयर पर संपर्क करने का मैसेज आया। सिम कार्ड नंबर को चालू करवाने के लिए अपराधियों ने मोबाइल पर एनी डेस्क ऐप डाउनलोड करने को कहा। नंबर पर दो बार ऑनलाइन दस दस रुपए का रिचार्ज करते ही पहली बार बीडीओ के खाते में नौ हजार रुपए की शॉपिंग कर ली गई। फिर उनकी पत्नी के बैंक अकाउंट में उन्नीस हजार नौ सौ तिरसठ रुपए की शॉपिंग की गई, जिसके बाद दंपति को ठगे जाने की बात पता चली। बीसीसीआई के सर्वोच्च परिषद की बैठक में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप को लेकर हुई अहम चर्चा। बीते दिन शुक्रवार को बीसीसीआई के सर्वोच्च परिषद की सातवीं बैठक हुई, जिसमें टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप को लेकर चर्चा हुई है। इस बीच कोरोना महामारी के बीच भी वर्ल्ड कप के आयोजन को लेकर कई अहम फैसले हुए। न्यूज एजेंसी एएनआई की खबर के मुताबिक वर्ल्ड कप के लिए नौ जगहों को चिन्हित किया गया है, जिसके तहत इन नौ जगहों की तैयारी रखने के लिए कही गई है। आपको बताते चले कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का आयोजन इसी साल अक्टूबर नवंबर महीने में किया जाना है, मगर महामारी के कारण अब तक जगह का निर्धारण नहीं हो पाया है। इसके साथ ही यह भी साफ नहीं है कि वर्ल्ड कप में आम दर्शकों को जाने की अनुमति मिलेगी या नहीं। देश भर में कोरोना की दूसरी लहर ले रही है कई मरीजों की जान।
देश में कोरोना की दूसरी लहर बेकाबू हो चुकी है। बीते दिन के आंकड़ों के मुताबिक लगातार दो लाख से ज्यादा नए कोरोना केस सामने आए हैं। वहीं महामारी शुरू होने से लेकर अब तक ऐसा पहली बार हुआ है कि एक दिन में सबसे ज्यादा संक्रमितों की जान चली गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताजा रिपोर्ट के अनुसार पिछले चौबीस घंटे में दो लाख चौंतीस हजार छह सौ बानवे नए कोरोना केस सामने आए हैं और तेरह सौ इकतालीस संक्रमितों की जान गई है। हालांकि एक लाख तेईस हजार तीन सौ चौवन लोग ठीक होकर के घर वापस लौट चुके हैं। इसके पहले गुरुवार को दो लाख सत्रह हजार तीन सौ तिरपन नए केस सामने आए हैं। वहीं पंद्रह सितंबर को सबसे ज्यादा बारह सौ नब्बे लोगों की जान गई थी। इसके साथ ही देश में कुल एक्टिव केस की संख्या सोलह लाख उनासी हजार सात सौ चालीस पर पहुंच गई है। वहीं अब तक हुई कुल जान गंवाने वालों के आंकड़ों को देखें तो एक लाख पचहत्तर हजार छह सौ उनचास पर यह आंकड़ा पहुंच गया है। इसके अलावा अब तक देश में कुल ग्यारह करोड़ निन्यानवे लाख सैंतीस हजार छह सौ इकतालीस को वैक्सीन की डोज दी गई है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार आईपीएल में आज शाम खेले जाने वाले मैच में मुंबई इंडियंस और सनराइजर हैदराबाद टीम में से किस टीम का पलड़ा ज्यादा भारी है? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।